उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 के लिए कांग्रेस ने पहली लिस्ट जारी की है। उनमें 125 नाम हैं, जिनमें 50 महिलाएं हैं। इन उम्मीदवारों में से एक सदफ जफर हैं। सीए विरोधी हिंसा में ये आरोपित रही हैं। bikni girl के नाम से मशहूर archana gautam को भी कांग्रेस ने मैदान में उतारा है। कांग्रेस ने सदफ जाफर को लखनऊ मध्य से उम्मीदवार बनाया है। जाफर ने लखनऊ में हुए प्रदर्शन व हिंसा के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। वे फिलहाल जमानत पर बाहर हैं। पुलिस ने उपद्रवियों के जो पोस्टर लगाए थे उनमें भी उनकी तस्वीर थी। उन पर पत्थरबाजी के लिए लोगों को उकसाने के आरोप लगे थे। उनके गिरफ्तार होने के बाद प्रियंका गांधी उनके बचाव में उतरी थी और उन्होंने कहा था कि उत्तर प्रदेश सरकार ने अपनी सारी हदें पार कर दी हैं। प्रियंका गांधी ने ट्वीट करके कहा था कि सदर के दोनों बच्चे अपनी मां की रिहाई का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। कांग्रेस ने हस्तिनापुर से bikni girl से मशहूर archana gautam को भी मैदान में उतारा है। अर्चना ने 2018 में मिस बिकनी का खिताब हासिल किया था। अर्चना ने 2015 में बॉलीवुड फिल्म ग्रेट ग्रैंड मस्ती से अभिनय की शुरुआत की थी। इससे पहले उन्होंने कई ब्रांड्स के लिए प्रिंट और टेलीविजन पर विज्ञापनों में मॉडलिंग भी की है। छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल ने archana gautam के पिछले नवंबर को दोबारा कांग्रेस ज्वाइन कराई थी। इससे पहले वो पार्टी में सम्मान न मिलने की वजह से नाराज हो गई थी। प्रियंका गांधी ने 13 जनवरी को उम्मीदवारों की सूची का ऐलान करते हुए बताया कि पार्टी ने इनमें 50 सीटों पर महिला प्रत्याशियों को उतारा है। वर्चुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस नेता ने कहा कि कुछ पत्रकार, अभिनेत्री, समाजसेवी और संघर्षशील महिलाओं को मौका दिया गया है। उन्नाव सदर सीट से कांग्रेस ने रेप पीड़िता की मां को टिकट दिया है। इसके अलावा फर्रुखाबाद से पार्टी के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री सलमान खुर्शीद की पत्नी लुइस खुर्शीद को उम्मीदवार बनाया गया है। इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा।